हेलो बच्चों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. और मैं हूं बच्चों प्रज्वल सिंह, आपका केमिस्ट्री मेंटर। और आज बच्चों हम देखेंगे क्या रेडॉक्स अभिक्रिया। तो बच्चों रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है, रेडॉक्स रिएक्शन क्या होता है। अगर बच्चों हम आपका देखिए रेडॉक्स, क्या बच्चों रेडॉक्स, तो रेडॉक्स शब्द ही बच्चों दो शब्दों से बना हुआ है। किससे बना हुआ है, आओ देखो, redox, R A D O X, redox. तो रेड शब्द बच्चों एक है और एक क्या है, ओ एक्स, ऑक्स। तो रेड से बच्चों क्या होता है, रेड से होता है रिडक्शन। रेड से क्या होता है, रिडक्शन। और ऑक्स से क्या होता है, ऑक्सीडेशन। रेड से क्या होता है बच्चों, रिडक्शन, और ऑक्स से क्या होता है, ऑक्सीडेशन। तो बच्चों रिडक्शन और ऑक्सीडेशन जब दोनों प्रक्रियाएं साथ में हो तो उसको हम क्या कहते हैं, रेडॉक्स प्रक्रिया कहते हैं। और सबसे पहले बच्चों आपका रिडक्शन क्या होता है और ऑक्सीडेशन क्या होता है। रिडक्शन मतलब होता है बच्चों अपचयन। क्या होता है, अपचयन। और ऑक्सीडेशन मतलब होता है बच्चों ऑक्सीकरण। क्या बच्चों, ऑक्सीकरण। क्या इतनी बातें समझ में आई बच्चों? तो सबसे पहले बच्चों अपचयन और ऑक्सीकरण क्या होता है दोनों लिख लेते हैं हम आपका। एक तरफ बच्चों क्या लिखते हैं, ऑक्सीकरण, और एक तरफ बच्चों आपका लिखते हैं अपचयन। एक तरफ बच्चों क्या लिखते हैं आपका हम, अपचयन। अब ऑक्सीकरण क्या है बच्चों, बताइए, ऑक्सीकरण क्या है? ऑक्सीजन का जुड़ना। बच्चों दो बातें याद रखिए, ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण, हाइड्रोजन का निकलना ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि ऑक्सीकरण। तो ये तीन बातों तो आप क्लास टेंथ के सिलेबस के हिसाब से बच्चों याद रखिएगा ही। तो हमने क्या बताया बच्चों, ऑक्सीकरण क्या है, ऑक्सीजन का जुड़ना। क्या बच्चों, ऑक्सीजन का जुड़ना। अपचयन क्या है बच्चों, ऑक्सीजन का निकलना। क्या बच्चों, ऑक्सीजन का निकलना। और बच्चों और ऑक्सीकरण क्या है, हाइड्रोजन का निकलना, हाइड्रोजन का निकलना। और सेकंड क्या बच्चों, हाइड्रोजन का जुड़ना। और थर्ड क्या बच्चों, ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि।
और इसे बच्चों थर्ड क्या है? ऑक्सीकरण संख्या में कमी। तो बच्चों ये दोनों एग्जाम्पल्स तो आप पढ़ चुके हैं बच्चों, ऑक्सीजन का जुड़ना और ऑक्सीजन निकलना, और हाइड्रोजन का निकलना, हाइड्रोजन का जुड़ना। आप पढ़ भी चुके हैं बच्चों, आपने ध्यान नहीं दिया होगा, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो इसके आगे बच्चों लेक्चर्स आएंगे, उसमें दोनों प्रक्रिया आपको पता चलेंगी। जैसे बच्चों हम बता दें थोड़ा शॉर्ट में आपका, जैसे बच्चों का आपका ये क्या है, कार्बन है, ऑक्सीजन के साथ जुड़ा और क्या बना दिया बच्चों, सी ओ टू बना दिया। बच्चा क्या बना दिया, सी ओ टू। अब जो ये सी ओ टू बच्चों बना दिया, क्या बना दिया, जो आपका ये सी ओ टू बना, तो ये क्या है बच्चों, कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा, कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा, तो ये क्या है, ऑक्सीकरण है। क्या है बच्चों, ऑक्सीकरण है। और जैसे यही बच्चों हमने लिख दिया सी ए सी ओ थ्री, तो ब्रेक होगा बच्चों C A O plus C O two, या तो बच्चों आप कह लीजिए जैसे सी ओ टू है बच्चों, ये ब्रेक होगा किसमें, कार्बन और ऑक्सीजन में। तो ये क्या है बच्चों, ये भी क्या है, अपचयन है। ये क्या है बच्चों, अपचयन है। तो ये बातें बच्चों आपको ख्याल रखने की जरूरत है। अगर बच्चों हाइड्रोजन की बात करें तो बहुत सारी रासायनिक प्रक्रियाएं होती है जिसमें बच्चों आपका हाइड्रोजन निकलता है और हाइड्रोजन जुड़ता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, अपचयन कहेंगे। जैसे हाइड्रोजन का जुड़ना बच्चों, जैसे एच टू और प्लस ओ टू जुड़कर क्या आने दिया बच्चों, एच टू ओ बना रहे हैं बच्चों। तो कितने हाइड्रोजन है, चार, यहाँ पर दो लगा दिए बच्चों। तो ये क्या है बच्चों, हाइड्रोजन जुड़ा कि नहीं, हाँ, तो ये क्या है, अपचयन है। क्या है बच्चों, अपचयन है। तो इसी प्रकार से बच्चों अगर ये उसका उल्टा लिख दे तो क्या हो जाएगा बच्चों, ऑक्सीकरण हो जाएगा। अगर ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि देखिए बच्चों, जैसे कापर है, कापर है बच्चों, कापर ने अपना दो इलेक्ट्रॉन रिलीज किया, त्यागा और कन्वर्ट हो गया किसे, कापर आयन में। तो यहाँ पर बच्चों क्या कापर मुक्त अवस्था में है, हाँ, तो यहाँ पर जीरो होगी। और यहाँ पर बच्चों देखिए ऑक्सीकरण अवस्था कितनी दिख रही है, प्लस टू। तो ये क्या है बच्चों, आपका ऑक्सीकरण है। अगर बच्चों यही चीज़ आपका हम अपचयन में दिखाना चाहें, ऑक्सीकरण संख्या में कमी बच्चों, तो जैसे हमने आपका ले लिया बच्चों, आपका ने लिया जिंक, और जिंक बच्चों दो इलेक्ट्रॉन, जिंक आयन है बच्चों, और जिंक आयन ने दो इलेक्ट्रॉन लिया, कन्वर्ट हो रहा है किसमें बच्चों, जिंक में। किसमें कन्वर्ट हो रहा है आपका, जिंक में। तो यहाँ पर देखिए जिंक की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी है बच्चों, प्लस टू है, और किसमें जा रहे हैं बच्चों, जीरो में। तो ये क्या है आपका बच्चों, अपचयन है। तो इतनी बातें तो बच्चों आप याद रखिएगा। और बच्चों एक पॉइंट और है, ध्यान दीजिएगा, कि ऑक्सीकरण में बच्चों क्या होता है, इलेक्ट्रॉन निकलता है, और अपचयन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट होता है। देख लीजिए, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हो रहा है। तो ऑक्सीकरण संख्या बच्चों क्या होती है, इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, इलेक्ट्रॉन का त्याग होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन निकलता है। और यही बच्चों में आप लिख रहे हैं, इसमें बच्चों क्या होता है, इलेक्ट्रॉन क्या बच्चों, इलेक्ट्रॉन जुड़ता है। तो इतनी बातें बच्चों आप याद रखिए, कम से कम बच्चों इतनी बातें आप याद रखिएगा। तो ये जब दोनों प्रक्रियाएं साथ में हो, जब ऑक्सीकरण भी हो और अपचयन भी हो, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, रेडॉक्स प्रक्रिया कहते हैं। तो आज ये बच्चों रेडॉक्स प्रक्रिया हम आपका लिख लेते हैं। रेडॉक्स प्रक्रिया, रेडॉक्स प्रक्रिया क्या बच्चों, वह अभिक्रिया जिसमें, वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण तथा अपचयन, वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण तथा अपचयन दोनों साथ साथ होता है, दोनों साथ साथ होता है, तो उसे, तो उसे रेडॉक्स अभिक्रिया, तो उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। तो उसे बच्चों क्या कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। जैसे और कुछ एग्जाम्पल्स बच्चों लिख लेते हैं आपके बुक से। तो बच्चों आपके बुक में तो इसके लिए बच्चों आप एक हम आपको ट्रिक बताते हैं, झपकू। क्या बच्चों? झपकू। झ से बच्चों क्या होता है? प से एफ ई सी यू, झ से जिंक। तो ये बच्चों आप याद रखिए झपकू। तो सबसे ज्यादा क्रियाशीलता जिंक की होती है, फिर किसकी? आयरन की, फिर किसकी होती है बच्चों? कॉपर की। तो जैसे हमने बच्चों ले लिया आपका क्या, जिंक की राड ले लिया, और जिंक की राड को किस में डाल दिया बच्चों हमने? F E S O four. किसे बच्चों? F E S O four, ferrous sulphate. ये बच्चों क्या आपका फेरस सल्फेट है। और यही हम आपका लिख दें F E two S O four taken thrice, ये क्या है बच्चों? फेरिक सल्फेट। तो आपके यहाँ पे जिंक है ना, तो ये जिंक क्या करेगा, ये तो बच्चों आपको क्या एक्वस है, क्या आपका एक्वस है। तो जिंक की क्रियाशीलता ज्यादा किससे? आयरन से। तो जिंक आयरन को क्या करेगा? रिप्लेस करेगा। क्या कर देगा बच्चों? रिप्लेस करेगा। तो और क्या बन जाएगा जब रिप्लेस करेगा तो क्या बन जाएगा आपका? जिंक सल्फेट। क्या बन जाएगा बच्चों? Zinc sulphate. और आपका ये आयरन बच्चों क्या हो जाएगा? अलग हो जाएगा। किसमें बच्चों? सॉलिड में। क्या इसमें बच्चों देखिए यहां पर जो जिंक की ऑक्सीकरण अवस्था थी बच्चों कितनी थी? जीरो थी। कितनी थी बच्चा? जीरो थी। और कॉपर की यहाँ पे आयरन कितनी थी बच्चों? प्लस टू थी। और यही जिंक की कितनी थी बच्चों यहाँ पर? यहाँ प्लस टू हो गया और इसका मुक्त अवस्था में तो जीरो हो गया। कितना हो गया बच्चों? जीरो हो गया। तो जिंक का बच्चों देखिए क्या ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ी है? हाँ। आयरन का देखिए बच्चों क्या ऑक्सीकरण अवस्था घटी है? हाँ। अगर जिंक की ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ी है बच्चों तो ये कौन सी प्रक्रिया बच्चों? ऑक्सीकरण। इसको क्या कहें बच्चा? ऑक्सीकरण। और यही यहां पर देखिए ऑक्सीकरण अवस्था क्या है, प्लस टू से किसमें गई बच्चों? जीरो में। तो ये क्या आपका अपचयन, ये क्या बच्चों अपचयन, ये ऑक्सीकरण और ये क्या है आपका अपचयन। क्या इतनी बातें समझ में आई बच्चों? तो ठीक है बच्चों, यहां पर देखिए कि जिंक बच्चों जीरो से कहां पर जाएगा, जीरो से कहां पर जा रहा है दोस्त? प्लस टू में। कहां पर जा रहा है? प्लस टू में। और यहां से प्लस टू में आयरन कहां पर जा रहा है बच्चों? जीरो में जा रहा है। तो अगर ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हो रही है मेरे भाई, अगर ऑक्सीकरण अवस्था बढ़ रही है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? ऑक्सीकरण। और यही घट रही है तो क्या कहेंगे बच्चों? अपचयन कहेंगे। Here you can say there is where oxidation process available बच्चों। यहां पर क्या ऑक्सीडेशन प्रोसेस बच्चों हो रही है, अवेलेबल है, और यहां पर क्या बच्चों? अपचयन। तो इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आई होगी। एक एग्जाम्पल बच्चों और हम का लेते हैं, इसे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। यहां पर बच्चा हमने आपका क्या ले लिया, आयरन और बच्चों हमने ले लिया आपका कॉपर सल्फेट। तो क्या बनेगा बच्चों, आयरन की क्रियाशीलता ज्यादा किससे, कॉपर से, तो कॉपर क्या करे, रिप्लेस कर देगा, और रिप्लेस करेगा तो क्या बनेगा बच्चों, आयरन सल्फेट। क्या बच्चा बनेगा आपका, आयरन सल्फेट। अब आयरन सल्फेट बनाना बच्चा, और क्या बनेगा बच्चों, आपका कॉपर अलग हो जाएगा। इतनी बातें आई समझ में। तो यहां पर बच्चों देखिए कि जो आयरन है वो कहां से कहां पर जा रहा है बच्चों, और जो कॉपर है कहां से कहां पर जा रहा है बच्चों। आओ देखें, आयरन जब भी कोई तत्व मुक्त अवस्था में होती है मेरे भाई, तो उसकी ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होती है, जीरो होती है। कितनी होती है, जीरो। और जीरो से कहां पर चला गया बच्चों, यहां पर देखिए सल्फेट पर बच्चों, सल्फेट आयन पर क्या होता है, यहां पर बच्चों थोड़ा सा आप समझ लीजिए, इसे हम कहते हैं आपका एस ओ फोर टू माइनस, इसको क्या कहते हैं आपका सल्फेट आयन, क्या कहते हैं, सल्फेट। और यही एस टू माइनस, इसे क्या कहते हैं, सल्फाइड आयन। क्या कहते हैं बच्चों, सल्फाइड आयन। इसको क्या, सल्फेट आयन, इसे क्या कहते हैं, सल्फाइड आयन। तो इतनी बातें आई तो जीरो से कहां पे जा रहा है बच्चों, इस पर क्या है, प्लस टू। क्या है बच्चों, प्लस टू। अब निकालना तो बच्चों आप जानते हैं, ये तो बताने का आपको जरूरत है, है नहीं। सल्फ फिर बच्चों क्या है, माइनस टू है, तो मतलब जो अगला होगा समूह होगा या जो एलिमेंट होगा उस पर क्या होगा, प्लस होगा। इतनी बातें आप जानते रहिए बच्चों। तो यहां पर बच्चों कितना है, कॉपर पे जीरो है, और यहां पर कितना, सॉरी सॉरी माफ कीजिए बच्चों, यहां पर क्या है, प्लस टू है बच्चों, और यहां पर क्या आपका जीरो है। तो जीरो से कहां पर हम जा रहे हैं बच्चों, प्लस टू में, और यहां प्लस टू से कहां जा रहे हैं बच्चों, माइनस जीरो में। तो जब जीरो से प्लस टू में गए तो मतलब बढ़ी, तो कौन सा प्रक्रिया, ऑक्सीकरण। कौन सी प्रक्रिया बच्चों, ऑक्सीकरण। और यहां बच्चों देखिए कि हम प्लस टू से कहां पर गए, जीरो में, तो यहां पर कौन सी प्रक्रिया बच्चों, अपचयन। अब जो दोनों प्रक्रियाएं साथ में, तो हम क्या कहेंगे, ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रिया, मतलब बच्चों क्या, रेडॉक्स अभिक्रिया। क्या इतनी बातें आई समझ में? अगर आई हो तो आओ एक एग्जाम्पल और देखते हैं, ये रिएक्शन होगा कि नहीं होगा। तो जैसे बच्चों कॉपर प्लस, क्या अभिक्रिया होगी बच्चों, कॉपर की क्रियाशीलता क्या आयरन से ज्यादा है? नहीं। कॉपर क्रियाशीलता आयरन से ज्यादा है? नहीं। तो ये अभिक्रिया होगी? अभिक्रिया नहीं होगी, अभिक्रिया नहीं होगी। तो इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आई होगी कि रेडॉक्स अभिक्रिया बच्चों क्या है। तो बच्चों आप देखेंगे हम आपका रेडॉक्स अभिक्रिया का हमारे दैनिक जीवन बच्चों क्या प्रभाव है, तो आओ देखते हैं।
दैनिक जीवन में प्रभाव। सबसे पहले बच्चों हम देखते हैं आपका ऑक्सीकरण। सॉरी बच्चों, यहाँ पर आपका विकृत गंधिता है। सबसे पहले बच्चों आपको हम देखेंगे संक्षारण। तो बच्चों संक्षारण होती क्या है, आओ बच्चों हम आपको समझा देते हैं आज। ये बच्चों दिख रही है आपको, ये बच्चों दिख रही है ना। और बच्चों देखिए यहाँ पर आप देखेंगे बच्चों इसका क्षरण हुआ है, धीरे धीरे बच्चों ये नष्ट हो रहा है। अब ये नष्ट क्यों होता है बच्चों, कि जब कोई बच्चों पदार्थ हो, कोई ठोस हो, अगर वो वायु या नमी, वायु या नमी के संपर्क में आता है बच्चों, नमी के संपर्क में आएगा या नम वायु के संपर्क में आएगा, तो बच्चों धीरे धीरे इनका क्या होता है बच्चों, क्षय होता है, क्षरण होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, संक्षारण कहते हैं। तो बच्चों संक्षारण क्या है बच्चों, संक्षारण वह अभिक्रिया है जिसमें कोई धातु, जिसमें कोई धातु वायु के नमी के कारण, वायु के कारण या बच्चों नमी के कारण, दोनों अलग करें बच्चों, वायु के कारण या नमी के कारण धीरे धीरे क्या होता है, उसका क्षय होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। तो संक्षारण क्या है बच्चों, वह अभिक्रिया, वह अभिक्रिया जिसमें कोई धातु वायु या नमी के कारण, वायु या नमी के कारण धीरे धीरे नष्ट होती है, धीरे धीरे नष्ट होती है, उसे, उसे संक्षारण कहते हैं। जैसे लोहे में जंग लगना, जैसे लोहे में जंग लगना, चांदी का काला पड़ जाना। और अगला बच्चों हम लिखते हैं आपका विकृत गंधिता। क्या बच्चों? विकृत गंधिता। अब विकृत गंधिता बच्चों क्या होता है इसे समझिए। जब कोई खाद्य पदार्थ होता है बच्चों, वो कुछ टाइम के बाद, कुछ समय के बाद या कुछ दिन के बाद उसमें से गंध आने लगती है बच्चों, तो हम कहते हैं वो खराब हो चुका है। अब खराब कैसे हो जाता है उसको समझिए बच्चों। जब कोई तैलीय या वसीय खाद्य पदार्थ होता है बच्चों, और जब उनका ऑक्सीकरण होता है, जब बच्चों वसा का ऑक्सीकरण होता है तो उनके स्वाद में बच्चों, तो उनका स्वाद किससे परिवर्तित हो जाता है बच्चों? गंध के रूप में। तो उनके स्वाद में बच्चों क्या आने लगती है? गंध आने लगती है बच्चों, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? विकृत गंधिता कहते हैं। <coughs> तो बच्चों क्या है? खाद्य पदार्थों का तेल, खाद्य पदार्थों का तेल या वसा के कारण, तेल या वसा के कारण धीरे धीरे उनके स्वाद और गंध में परिवर्तन, बदल जाना ही क्या कहलाता है? विकृत गंधिता कहलाता है। तो क्या बच्चों, खाद्य पदार्थों में उपस्थित तेल, तैलीय या वसीय, तैलीय या वसीय पदार्थों के ऑक्सीकरण के कारण, पदार्थों के पदार्थों के ऑक्सीकरण के कारण उनके स्वाद व उनके स्वाद व गंध का, उनके स्वाद व गंध का बदल जाना विकृत गंधिता, विकृत गंधिता कहलाता है। इतनी बातें बच्चों आपको समझ में आई होगी। तो ठीक है बच्चों, इस प्रकार से बच्चों यह चैप्टर आपका खत्म हुआ। अगर कोई हेडिंग बच गई हो बच्चों तो आप comment बॉक्स में पूछेगा, हम उसका रिप्लाई जरूर देंगे। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे बच्चों लाइक कीजिए। अगर आप पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।